तो भाई मेरे पास पिछले काफ़ी टाइम से बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई first control layout versus third control layout पे वीडियो बनाओ और हमें बताओ कि भाई कौन से वाले control layout ज़्यादा बेटर होता है और किस पे हम लोगों को खेलना चाहिए। तो भाई आज की इस वीडियो में ना मैं आप लोगों को एक एक चीज़ डिटेल में समझाने वाला हूँ कि भाई first control layout और third control layout में क्या डिफरेंस होता है और ये किस तरीके से वर्क करते हैं, और दोनों ही कंट्रोल लेआउट्स के मैं आप लोगों को एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस दोनों ही चीज़ें बताने वाला हूँ, ताकि आप लोग अपने गेम प्ले स्टाइल के हिसाब से चूज कर सको कि भाई आप लोगों को first control layout में खेलना है या third control layout में। चलो अब वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो भाई BGMI में ना हमें तीन तरह के कंट्रोल लेआउट्स देखने को मिलते हैं। अब गाइस जो फर्स्ट और सेकंड होते हैं ना, इनमें Joystick सिमिलर तरीके से वर्क करती है, बट थर्ड वाला डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे हम सेकंड वाले को डिस्कस नहीं करने वाले हैं, हम यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड वाले को कंपेयर करने वाले हैं। ओके, तो शुरू करते हैं first control layout से। तो भाई जो first control layout होता है ना, यहाँ पे हमारी जो Joystick की प्लेसमेंट होती है उससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता है। अभी आप लोग देख सकते हो मेरी Joystick जहाँ पे मैं नॉर्मली रखता हूँ ना वहीं पे है, और अभी मैं एक प्रॉपर जिगल कर पा रहा हूँ। और भाई अगर मैं अपनी Joystick को उठा के अपनी स्क्रीन के थोड़ा सेंटर में भी लेके आ जाऊंगा ना, तो भी मेरा मूवमेंट एकदम स्मूथ होने वाला है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हैंड कैम में मैं अपनी स्क्रीन को वहीं पे टच कर रहा हूँ जहाँ पे मैं पहले कर रहा था, और मेरी Joystick अभी वहाँ पे नहीं है, फिर भी मेरी Joystick एकदम परफेक्टली वर्क कर रही है। क्योंकि first control layout में ये मैटर नहीं करता कि भाई आपने अपनी Joystick को कहाँ पे रखा हुआ है, आपकी Joystick आपकी स्क्रीन के जिस पार्ट में होगी ना उस पार्ट में आप जहाँ पे भी टच करोगे आपकी Joystick का सेंटर वहीं पे माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपनी Joystick को अपनी स्क्रीन के राइट साइड में रखूंगा तो भाई मेरी जो लेफ्ट साइड की स्क्रीन रहेगी वो मेरे एम के लिए रहेगी और मेरी राइट साइड की स्क्रीन रहेगी मेरे मूवमेंट के लिए। अभी शायद आप लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा तो मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। अभी मेरी Joystick आप लोग देख सकते हो मेरी स्क्रीन के राइट साइड में है, तो मेरी लेफ्ट साइड की जो स्क्रीन है ना वो मेरे एम करने के लिए हो गई और मेरी राइट साइड की पूरी की पूरी स्क्रीन हो गई मेरे मूवमेंट के लिए। इवन first control layout में आपकी Joystick का साइज आपने कितना रखा है वो भी मैटर नहीं करता। आप छोटी Joystick यूज करोगे आपका गेम तब भी वैसे ही चलेगा, और आप अपनी Joystick का साइज बड़ा कर दोगे आपका गेम तब भी वैसे ही चलेगा। और ये चीज़ मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को डिटेल में समझाई हुई है, तो अगर आपको Joystick साइज के बारे में जानना है तो आप मेरी Perfect Joystick Size वाली वीडियो देख लेना। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में दे दूंगा। ओके, तो चलो अभी हम लोग बात करते हैं third control layout की। सो गाइस जो third control layout होता है ना, इसमें first control layout की तरह नहीं होता। मतलब first control layout में हमारा ऐसा सीन रहता था कि हमारी आधी स्क्रीन रहेगी मूवमेंट के लिए और बाकी का जो एरिया रहेगा वो रहेगा हमारे एम के लिए। पर इस वाले control layout में क्या रहता है कि हमारी Joystick को छोड़ के बाकी की जितनी भी स्क्रीन रहेगी वो रहेगी हमारी एम के लिए, बस जो हमारा Joystick वाला पार्ट रहेगा ना वो रहेगा हमारा मूवमेंट के लिए। अब ऐसे में अगर आप लोग Joystick के बाहर गलती से टच कर देते हो ना तो भाई वहाँ पे आपकी Joystick मूव ही नहीं करेगी, आपकी Joystick वहाँ पे हो जाएगी स्टक और भाई आपका एम वहाँ पे खराब हो जाएगा। और आप लोग हैंडकैम में भी देख सकते हो, मैं अपनी Joystick के बाहर अगर हल्का सा भी टच कर रहा हूँ तो वहाँ पे मेरी Joystick वर्क नहीं कर रही, वहाँ पे वर्क कर रहा है मेरा एम। तो third control layout में ना आपकी Joystick की पोजीशन बहुत ज्यादा मैटर करती है। तो चलो अब मैं तुम्हें ये बता देता हूँ कि तुम्हें अपनी Joystick की परफेक्ट पोजीशन कैसे ढूंढनी है। तो भाई तुम्हें अपनी स्क्रीन पे अपना थंब रखना है, जैसे कि आप लोग हैंडकैम में देख सकते हो, और जहां पे आपका थंब नेचुरली रेस्ट करता है ना, जहां पे आपको सबसे ज्यादा कंफर्टेबल लगता है, आपको लगता है कि ज्यादातर मैं इसी जगह पे अपना थंब रखता हूँ, तो भाई आपको ना वहीं पे अपनी Joystick का सेंटर रख देना है। तो अभी तक आप लोग ये तो समझ ही गए होंगे कि भाई ये दोनों control layout वर्क कैसे करते हैं। तो अभी मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि भाई इन दोनों ही कंट्रोल लेआउट्स के क्या एडवांटेजेस हैं और क्या डिसएडवांटेजेस हैं, जिससे कि आप लोग अच्छे से समझ जाओगे कि आपको कौन सा control layout यूज करना है। तो भाई देखो, third control layout में ना तुम लोग अगर अपनी Joystick के बाहर टच कर देते हो गलती से, तो भाई वहाँ पे तुम्हारी Joystick स्टक हो जाती है और भाई तुम्हारा एम वहाँ पे मूव करने लग जाता है, जिसकी वजह से तुम्हारी मूवमेंट तो चौक होगी, साथ में तुम्हारा एम भी चौक होगा। पर वहीं पे अगर आप लोग first control layout में खेल रहे हो ना, तो अगर आप अपनी Joystick के बाहर भी अगर टच करोगे तो भाई आपकी Joystick ना एकदम परफेक्टली वर्क करने वाली है और भाई आपका ना ही मूवमेंट चौक होगा और ना ही आपका एम चौक होगा। मतलब कि अगर तुम लोग third control layout में खेल रहे हो और भाई तुमने अगर हल्की सी भी गलती कर दी, जैसे कि तुमने अपना थंब गलती से हल्का सा लेफ्ट रख दिया Joystick से या हल्का सा राइट कर दिया, तो वहाँ पे तुम्हारा मूवमेंट और एम दोनों ही चौक हो जाएगा। पर वहीं पे अगर तुम लोग first control layout यूज़ करते हो तो भाई वहाँ पे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं होने वाला है। मतलब कि first control layout को यूज़ करना बहुत ज़्यादा ईजी है as compare to third control layout, और first control layout को मास्टर करना ज़्यादा ईजी होता है as compare to third one. पर भाई अगर तुम लोग third control layout को मास्टर कर लेते हो ना, तो भाई वो कहीं ना कहीं तुम्हें फ़ायदा देने वाला है और तुम्हारा भाई ओवरऑल गेम प्ले उससे इंप्रूव होगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो तुम लोग समझो। तो भाई देखो, जब भी हम लोग first control layout में खेलते हैं ना, तो अगर हम अपनी Joystick के आसपास टच करते हैं ना, तो भी हमारी Joystick ही वर्क करती है। मतलब तुम अगर अपना थोड़ा लेफ्ट राइट भी रख दोगे थंब तो भी सही वर्क करेगा, जिसकी वजह से ना तुम्हारी एक प्रॉपर मसल मेमोरी नहीं बन पाती है कि तुम्हें अपना एग्जैक्टली थंब रखना कहाँ पे है। अब देखो यार, तुम्हारी Joystick तो प्रॉपर वर्क करने वाली है अगर तुम इधर उधर हाथ रख दोगे, पर तुम्हारे जो थंब का मूवमेंट रहेगा ना वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अभी मैंने थंब थोड़ा राइट में कर दिया है, जिसकी वजह से मैं लेफ्ट की तरफ को तो अपने थंब को आराम से ड्रैग कर पाऊंगा, पर जैसे ही मुझे अपना थंब थोड़ा राइट में ड्रैग करना होगा, मेरा थंब ना स्क्रीन के ऊपर से ही उठ जाएगा। तो भाई ये दिक्कत ना कई बार होती है और भाई ऐसे में तुम्हारी Joystick ना स्टक हो जाती है। मतलब कि अगर तुम लोग third control layout में खेलोगे तो तुम्हें Joystick स्टक वाली प्रॉब्लम ना सिर्फ कुछ दिनों के लिए ही फेस करनी पड़ेगी। जैसे ही तुम्हें उसकी आदत पड़ जाएगी तब तुम लोगों को Joystick स्टक नहीं होने वाली है। पर भाई अगर तुम लोग first control layout में खेलोगे ना, तो तुम्हारी मसल मेमोरी कभी बनेगी ही नहीं कि तुम्हें एग्जैक्टली कहाँ पे थंब रखना है, और भाई तुम्हारी Joystick स्टक बहुत ज़्यादा बार होगी। अब मैं भी first control layout में खेलता हूँ, पर भाई मैंने ना एक प्रॉपर मसल मेमोरी बनाई हुई है कि भाई मुझे अपना थंब कहाँ पे रखना है, और इसीलिए first control layout में भी मेरी मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा स्मूथ है। और भाई बहुत सारे बंदे ऐसा बोलते हैं कि भाई third control layout में ना भाई जिगल वगैरह अच्छा होता है और फर्स्ट में तो जिगल अच्छा नहीं होता। तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, थर्ड और फर्स्ट दोनों में ही जिगल अच्छा होता है। बस वही बात है जो मैंने तुम्हें अभी बताई है, भाई तुम लोगों को ना ये याद नहीं रहता कि तुम्हें अपना थंब रखना कहाँ पे है, जिसकी वजह से तुम्हारी मूवमेंट चौक हो जाती है। पर भाई अगर एक बार तुम लोग अपनी मसल मेमोरी में बैठा लोगे ना कि भाई तुम्हें अपना थंब एग्जैक्टली रखना कहाँ पे है, तो भाई तुम लोग first control layout में भी अच्छी खासी मूवमेंट दे पाओगे। और भाई एग्जाम्पल के तौर पे तुम लोग मुझे देख ही सकते हो, मेरी मूवमेंट कभी भी चौक नहीं होती है और भाई मैं भी first control layout में ही खेलता हूँ। अब इन सब चीज़ों के अलावा third control layout में खेलने का एक और फायदा होता है और वो भी मैं अभी तुम्हें बता देता हूँ। तो भाई मान लो तुम्हारे सामने से एक गाड़ी आ रही है और भाई तुम अगर गाड़ी के सामने से नहीं हटोगे तो सीधी सी बात है तुम नॉक हो जाओगे।
तो भाई अगर तुम्हें गाड़ी से बचना है तो तुम्हें साइड हटना पड़ेगा। अब गाइस अगर तुम लोग first control layout में खेल रहे होगे ना तो साइड हटने के लिए पहले तो तुम्हें अपनी स्क्रीन में अपना थंब रखना होगा और उसके बाद जिस डायरेक्शन में तुम्हें जाना है, फॉर एग्जांपल अगर तुम्हें राइट जाना है तो तुम्हें अपना राइट की तरफ को अपना थंब ड्रैग करना पड़ेगा। और भाई इतनी देर में तो बंदा तुम्हें गाड़ी से ठोक के नॉक भी कर देगा। पर वहीं पे मान लो तुम लोग खेल रहे हो third control layout में, अभी तुम्हारे सामने से बंदा गाड़ी लेके आ रहा है, तो भाई अभी तुम्हें साइड हटने के लिए ना अपनी स्क्रीन को ड्रैग नहीं करना पड़ेगा, तुम्हें बस सिंपली अपना थंब रखना पड़ेगा अपनी Joystick के राइट पार्ट में या फिर लेफ्ट पार्ट में, मतलब जहाँ पे भी तुम्हें जाना है बस अपना तुम्हें थंब वहाँ पे टच करना है, जिसकी वजह से ना यहाँ पे तुम्हारे कुछ मिली सेकंड्स बच जाते हैं। और भाई ये मिली सेकंड्स ही ना गेम में कई बार तुम लोगों को मरने से बचा लेते हैं। अब यार अगर तुम लोग क्लासिक वगैरह खेल रहे हो और भाई वहाँ पे तुम गलती से मर जाते हो तो उसमें वहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं होती है, ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारी माइनस लग जाएगी, तुम्हारा थोड़ा केडी गिर जाएगा। पर भाई अगर तुम लोग कॉम्पिटेटिव प्लेयर हो और भाई वहाँ पे तुम्हारी एक छोटी सी गलती से तुम मर जाते हो तो भाई वहाँ पे ना पूरी तुम्हारी टीम का गेम खराब होगा। और हो सकता है कि तुम्हारी उस छोटी सी गलती की वजह से तुम लोग कोई बहुत ही बड़ा टूर्नामेंट हार जाओ। और जैसा कि तुम्हें अभी पता ही होगा, जो अपना BGMI का रिसेंटली ऑफिशियल टूर्नामेंट हुआ था ना, उसमें जीडीआर की जो टीम थी वो सिर्फ एक पॉइंट से नंबर वन पे आई है। मतलब अगर उनके पास एक या दो पॉइंट कम होते ना तो वो लोग हैशटैग टू होते, ना कि हैशटैग वन। मतलब कि एक एक पॉइंट बहुत ज़्यादा कीमती होता है। तो चलो अभी हम लोग कंक्लूजन पर आ जाते हैं। तो देखो अगर यार तुम लोग गेम को ना बस फन के लिए खेलते हो, अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करने के लिए खेलते हो, तो तुम लोग first control layout में खेल सकते हो। पर वहीं पे अगर तुम लोग कॉम्पिटिटिव वगैरह खेलना चाहते हो और तुम चाहते हो कि भाई तुम्हारी मूवमेंट एकदम मस्त रहे, तो भाई उस टाइम पे ना तुम लोग third control layout में खेल सकते हो। अब third control layout में तुम्हें कुछ दिन दिक्कत आएगी, पर भाई जैसे ही तुम लोगों का हाथ बैठ जाएगा ना अच्छे से, भाई तुम्हारी मूवमेंट एकदम स्मूथ हो जाएगी। और हाँ एक और चीज़ भाई, तुम लोग first control layout में खेलो या third control layout में, तुम लोगों को एक अच्छी मूवमेंट के लिए ना प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। मतलब ऐसा नहीं है कि तुमने आज ही अपना control layout चेंज किया और तुम अचानक से प्रो बन जाओगे, तुम्हारी मूवमेंट्स अच्छी हो जाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है। जैसा कि तुम लोगों को पता ही है, मैं first control layout में खेलता हूँ और भाई मैं क्लासिक्स भी खेलता हूँ और साथ में मैं कॉम्पिटिटिव भी खेलता हूँ, और भाई मेरा कभी भी मूवमेंट चोक नहीं होता क्योंकि भाई मैं अच्छे से प्रैक्टिस करता हूँ अपने कंट्रोल्स पे। तो भाई आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ।